आज का रेसिपी पनीर बड़ा पाओ अब लोग खाया होगा लेकिन पनीर बड़ा पाओ बहुत टेस्टी होता है आज आप लोग को बना के दिखाऊंगी मेरा वीडियो आच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट हीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूले पनीर पाओ के लिए पनीर लिया पचाश ग्रम एक बॉयल पोटेटो मैश करके रखा एक्वाटी बैसन लिया हल्दी पाौडर एक चम्मच गरवासली मिलची पाौड़र एक चम्मच स्वाधुलव्य नमोग और अख़्ाँ दुनिया को एसे क्रस करके रखा एक नियन बारिक तो चौप कर रखा लोगरी चिली वर्यक्र ब्रेख रखा और रहा धनीया एक चमच लिया दो पाउ लिया ओयल लिया थोड़ा सा पाने एक पैन गरम करने को लिए रख दिया पैन गरम हो गया एक चमचायल एड़ किया और अच्छी तरह से स्प्रेट कर लेती हूँ और जो अख़ा धनिया लिया वो पहले एड़ किया और कंदा बारी कटके रखा था हारे मिस्टी ऐसा वैड़ करके आज पहले अची तरह प्राइब कर लेंगी लो फ्लेम में मसलों को पहले प्राइब कर लेती हूँ अलियाल और ग्रीन चिली फ्राइब करके हो गया अभी सुखमों इंग्रियरल जो है वो मेंट करूंगी फंदी पाउडर और अच्छी तरह से मिला होंगी और रेड चिली पाउडर एले ग्रीन चिली दिया इसलिए रेड चिली सौदम सब्सक्राइब अब ही जो पनीर दिया वो आट करूंगी पनीर को अच्छी तरह से मसाला के साथ प्लाकी हो गया और जो मैस करके रखा था एक बॉयल पटिटो वो भी आट कर दिया और मसाला के साथ अच्छी तरह से मिला लूगी अबीशो आदनु सार नमर और करम मसाला पाडर लास्ट को अट करके आच्छी तरह से मिक्स कर लेती हो मसाला को लो फ्लेम में अच्छी तरह से मिक्स करने का और जो हरे धनिया बार इक करके कटके रखा था और भी मिक्स कर लेती हूँ और गैस बंद कर देती हूँ और ये ठंडा होने को लिए मिश्रण राग देती हूँ एक पाउल ले लिया और जो बेशन लिया बेटर बनाने को लिए बेशन एड़ किया स्वादुनसर नमर और थोड़ा सा मिर्ची पाउडर थोड़ा सा हल्दी पाउडर पेर शुका इंग्रीडन्स अच्छी तरह से मिक्स करके एक बेटर तैयार कर लोगी सुकाडी इंग्रीडियंस अच्छी तरह से मिला के हो गया अभी थोड़ा थोड़ा पाणी आड़ करूंगी और बेटर तैयार करूंगी बड़ा के लिए जब दक मिश्रन ठंडा होता है तब दक में बेटर तैयार कर लेती हूं बेटर बना के रेडी कर लिया ऐसे थिकनेस होगा मिश्रन ठंडा हो गया अभी बस तैयार कर लोगी अभी बाल्स भी बना लिया एक प्लेट में रख लेती हूं अगले प्रोसिस में जाओंगी वाइल गरम होने के लिए रख दिया वाइल गरम हो गया अभी बेटर में डिप करोंगी और फ्राइ कर लोंगी एक साइड अच्छी तरह से फ्राइ होने को बाग प्लिप कर लेने का दोनों साइड अच्छी तरह से फ्राइ करके हो गया एक प्लेट में निकल लगती हूं सेम पोसेस में बागे बड़ा तलके रेडी कर लेती हूं दोनों साइड अच्छी तरह से फ्राइ हो गया लेक बंकर देती हूं अले बड़ा पनीर बड़ा पाव के साथ साल्ब कर लेती हूं पनीर बड़ा पाव बनके रेडी हो गया यह बहुत स्वाधिस्ट होता है और आप लोग ऐसे ही पोटिटो का जो बड़ा पाव आता है नौर्मेली हो खाया लेकिन एक बर पनीर बड़ा पाव ट्राइ किजिए बहुत टेस्टी होता है मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट किजिए और सब्सक्राइब करना नहां भूलें झाल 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 झाल